हम लोग के इस खास एपिसोड में आपका स्वागत है। मैं हूं अंबिका सिंह कामा। एनडीटीवी पर हम पिछले कई हफ्तों से infertility को लेकर बात कर रहे हैं, जिसे लेकर लोगों की सोच अभी भी बहुत पुरानी है। उसे एक दाग के तौर पे देखा जाता है। भारतीय परिवारों की बात करें तो infertility 15% कपल्स को प्रभावित करती है, लेकिन इसको लेकर एक जो सोच है, एक जो स्टिग्मा है, उसके चलते लोग इसे चुपचाप झेलते रहते हैं। डॉक्टर बल्हारा, फर्टिलिटी क्लिनिक्स किस तरह की मदद दे सकते हैं कपल्स को ये समझने के लिए कि ये जो ट्रीटमेंट है ये सफल भी हो सकता है और असफल भी हो सकता है? कैसे क्लिनिक्स कपल का साथ दे सकते हैं जो फर्टिलिटी ट्रीटमेंट से गुजर रहे हैं?
जब भी कोई कपल आता है या जैसे let me give you an example, जैसे हम टेलर के पास गए तो उसके पास बहुत तरह के डिज़ाइंस और कपड़े होते हैं, बट जब तक वो हमारा uh, नाप नहीं ले लेता या हम डिज़ाइन उसको नहीं बताते, तो इसी तरीके से जब तक हम कपल को अच्छी तरह इवैल्यूएट नहीं करते कि उसमें मेल में प्रॉब्लम है, फीमेल में है, या उनकी ओवरऑल हेल्थ में क्या चेंजेस हम ला सकते हैं, सो, उसके अकॉर्डिंगली एक पर्सनलाइज्ड केयर उस कपल को uh, हम लोग देते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
और जैसे कि शगुफ्ता ने और सीमा ने दोनों ने हमें बताया कि इमोशनल सपोर्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी।
एंड uh, हमारे जो क्लिनिक्स हैं they are sensitised के पूरा स्टाफ और वो पेशेंट को रेगुलरली जैसे कॉल करते हैं या उनको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो वो उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए everybody is there on the call for them कि उनको कुछ भी कभी इंजेक्शन लगाना है या क्या दवाई किस टाइम पे लेनी है, तो वो सारा सेंसिटाइजेशन, फिर उनकी फाइनेंशियल काउंसलिंग जो है, Because ये ट्रीटमेंट थोड़ा सा लंबा भी हो सकता है और कॉस्टली भी थोड़ा होता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो और जैसे डॉक्टर मीनाक्षी ने बताया कि ज़रूरी नहीं है कि हमेशा ही आईवीएफ हो, तो उसका क्या कॉज है, उसके अकॉर्डिंगली उसका कितना कॉस्ट होगा, कितना टाइम लगेगा, ये सारा काउंसलिंग जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है जो हम एज स्पेशलिस्ट एक कपल को और उनकी फैमिलीज़ को दे सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
एंड uh, हमारे देश में क्या कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं कंसर्निंग थर्ड पार्टी, जैसे डोनर एग, डोनर स्पर्म या सरोगेसी, तो उन चीज़ों के बारे में भी उनको पूरा बता के, और जैसे मैंने कहा कि पर्सनलाइज्ड केयर और उनकी क्या ट्रीटमेंट होनी चाहिए वो हम पहले से ही कपल के साथ बैठ के पूरा डिसाइड करें and then we go ahead with the treatment.
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। Go ahead with the treatment.